हेलो दोस्तों, खमागणी आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए tea time snacks. आप mathari बोल लीजिए या namak pare. तो मैं ले रही हूँ सबसे पहले दो कटोरी मैदा। मैं डाल रही हूँ उसमें एक चम्मच नमक, एक चम्मच अजवाइन और तीन से चार चम्मच ऑयल और एक चम्मच कसूरी मेथी। तो इनको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। ऑयल से क्या ये कस्ता बनेंगे, एकदम क्रिस्पी एंड क्रंची क्रंची सी। तो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा पानी। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है हमें। तो इसे रोटी का आटा लगाते हैं, उस तरह से आटा लगा के तैयार करना है। आप देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डाल रही हूँ। तो आप भी प्लीज़ थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, तो आटा एकदम से गीला हो जाएगा तो इस कस्ता नहीं हो पाएगा। तो मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया। तो मैं इसको 10 मिनट पे रेस्ट के लिए रख रही हूँ। तो 10 मिनट हो चुके हैं। तो मैं इसको अच्छे से एक दोबारा मैश कर लूँगी। तो मैंने इसकी लोइयाँ बना ली है छोटी छोटी और चार रोटी बेल ली है, जो नॉर्मल रोटी बेलते हैं पतली सी वैसी। तो मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर ऑयल। तो इसके ऊपर मैं रख रही हूँ दूसरी रोटी। फिर मैं वो वापस से ऑयल लगा रही हूँ। तो इसे हमें रिपीट करना है फोर रोटी तक। तो इस तरह से हम बार बार में रख लेंगे और बार बार ऑयल लगा लेंगे चारों के बीच में। तो इस तरह से रख के इसको बेल लीजिए, इसको पतला बेल लीजिए। बहुत टेस्टी स्नैक्स बनते हैं। तो प्लीज़ आप अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी recipe कैसी लगती है और मैं आपके लिए अगली recipe कौन सी लेके आऊँ। तो प्लीज़ सपोर्ट। तो मैं इस तरह से अच्छे से मैंने बेल लिया है इसको और मैं इस तरह से काट लूँगी। तो आप भी प्लीज़ इस तरह से ही काटें। आप देख सकते हैं मैंने इनको सबको काट लिया है। तो इस तरह से इसको हल्का हल्का रोल करना है। आप देख सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ, आप भी वैसे ही करें। जब ये थोड़ा सा इसका किनौर बच गया वहाँ पे पानी लगाकर इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे ताकि ये ऑयल में फ्राई करें तब खुले नहीं इसकी लेयर। आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है और डिज़ाइन भी इसकी बहुत सुंदर लग रही है, ब्यूटीफुल सी है। तो दिखने में भी डिफरेंट है। तो आप प्लीज़ बनाइए और चाय के साथ जैसे भी आपको पसंद हो आप वैसे खा सकते हो, बहुत अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे बना लिए हैं और ऑयल मैंने अच्छे पहले से ही गर्म करने के लिए चढ़ा दिया था। तो अच्छे ऑयल गर्म होने के बाद में मैंने इसको अच्छे से फ्राई कर लिया इन सबको। आप देख सकते हैं सब फ्राई हो चुके हैं। इसी तरह से हमें सारे को फ्राई कर लेना है जो बचे हुए हैं उन सबको। अब मैं ले रही हूँ एक बाउल, उसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चाट मसाला चुटकी भर काला नमक, चुटकी भर सफ़ेद नमक और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मिर्ची पसंद हो तो आप उसमें लाल मिर्ची और काली मिर्ची भी डाल सकते हो। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने मिर्ची स्किप की है। सब मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ स्नैक्स में। आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और एकदम क्रिस्पी है। आप देख सकते हैं मैं तोड़ के भी दिखा।